ये वो पवित्र जन्ना है जहां पर सधालो इसनान करते हैं और उसके बाद निलकंठ भगवान के दर्सन करते हैं सावन के आखरी दिनों में मैं आप सभी को निलकंठ महादेव के दर्शन कराऊंगा और निलकंठ मंदिर तक पैदल जानने वाले मार्ग की पूरी जानकारी दूँगा ताजा अपडेट की भी जानकारी दूँगा तो वीडियो में बने रहें और लाज तक जरूर देखें क्या नामें बिटा आपका प्यूस कहां से आयो साहरनपूर से दर्शन हो गए कितनी भीड है मंदिर में बहुत भीड है कितनी देर लाइन में लगे थे एक दुगंटे में नमबर आ गया था कितना समय लगा आप लोगों को यहां तक पहुँचने में चार गंटे उतरने में चार बज़े चले थे बहुत टाइम लग गया दोस्तो एक बार फिर से आप सभी का मुखे सेल्प में स्वागत है इस समय मैं नीलकंट पैदल मार्ग के पास बिल्कुल खड़ा हूँ इस जगे से नीलकंट पैदल यात्रा शुरू होती है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको नीलकंट मंदिर पैदल जानने की मार्ग की पूरी जानकारी दूँगा रास्ते में कौन-कौन से सान से होकर हम मंदिर तक पहुँचेंगे रास्ता कैसा है रोड कैसी है ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माद्यम से मिलेगी आज की ये वीडियो थोड़ी बड़ी हो सकती है क्योंकि रास्ता आप सभी जानते हैं कि पैदल है और पैदल मार्ग लबबग 11 किलो मिटर के आसपास है तो अभी हमारी यहां से यात्रा शुरू होगी और इससे जो पहले यहां से लेकर स्वर्ग आस्रम तक का जो रास्ता है वो भी मैं आपको इस वीडियो के माद्यम से दिखाऊंगा तो वीडियो में बने रहें और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाश्त तक जरूर देखें क्योंकि आज की यह आत्रा आप सभी के लिए बहुत जरूरी होगी और भगवान भोले नात के आपको दर्सन भी कराएंगे मंदिर के जो ताजा द्रसे हैं गो भी इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे तो आईए चलते हैं दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं नोटिस बोर्ड में कुछ लिखा हुआ है रास्ते के बारे में क्योंकि जो रास्ता है जंगल से होकर जाता है तो सौधानी रखें और सबसे में यह है कि ग्रूप में चलें लबबग आठ दस लोग आपके साथ हो तब चलें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा बाकी यहाँ पर यह भी वोर्ड लगा हुआ है नीलकंठ पैदल मंदिर तक जाने का जो पैदल मार्ग है वो इस तरफ है जै हो तो कुछ देर के लिए आप सभी मेरे साथ बने रहें और चलेंगे हम सभी भगवान भोले नात के दर्सन करेंगे आईए अब हमारी यात्रा यहाँ से सुरू होती है दोस्तों रास्ते की पूरी जानकारी के लिए वीडियो को लाज तक जरूर देखें और लाइक करने के साथ आगे सेर जरूर करें क्योंकि इस तरह की जो वीडियो है बार-बार नहीं बन पाती है और आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले ताकि हरे द्वाद इसी केस की सभी जानकारी आपको मिलती रहें तो दोस्तो रास्ता देख सकते हैं रास्ते में बहुत सारे लंगूर बंदर भी आपको देखने को मिलेंगे कि दोस्तो यहां देख सकते हैं कुछ लोग दर्सन करके वापस आ चुके हैं हरार मादयो भाई सब दर्सन करके आ रहें वापस कितना टाइम लगा था आप लोगों को चड़ाई चंड़े में दाइ गंटे लगे दाइ गंटे लगे दाइ चलो हरार मादयो भाई सब ठीक है दोस्तो हमारी जो यात्रा है वो सुबह 8 बुजे शुरू हुई थी और जिस पॉइंट पर आपने वीडियो की सुरुवात देखी है उससे पहले भी थोड़ा सफर है उसकी भी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के मादयम से दूगा तो संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी और रास्ता कैसा है कहां को मुड़ना है कहां पर ज़्यादा चड़ाई है कहां पर ठीक है विस्तार से जानकारी आपको इस वीडियो के मादयम से मिलेगी बेटा क्या नाम है आपका आसीस पैदल यात्रह करने वाले हो है मंदिर तक जाओगे इधर देखना इधर देखना दोस्तों जैसे ही लगबग आप 400-500 मीटर के आसपास चलेंगे तो आपको यह चौरहा दिखेगा और अगर आप बाइक से जाना चाहते हैं तो इस रास्ते से होते हुए जहां से यह बोलेरो जा रही है और इसी रास्ते से होते हुए आप जा सकते हैं लेकिन अगर आपको पैदल जाना है तो इस सीधे रास्ते में आपको जाना होगा और हरिद्वार अगर आप जाना चाहते हैं तो इस रास्ते से जा सकते हैं ये रास्ता हरिद्वार को गया है और ये जो रास्ता है यह कार से बाइक से आप निलकंड मंदिर जा सकते हैं और सामने जो रास्ता आपको दिख रहा है यह रास्ता पैदल मार्ग है यहां पर बोर्ड भी लगा हुआ है तो आप देख सकते हैं तो आई आगे चलते हैं हर हर दोले नमन शिवाय नमन शिवाय ओ नमन शिवाय हर हर दोले नमन शिवाय दोस्तों रास्ते में जैसे ही थोड़ी थोड़ी दूर चलेंगे तो ऐसे जरने आपको देखने को मिलेंगे जो आपका मन बोलेंगे और थोड़ी देर आप इसमें बैठ सकते हैं और अगर आप म तो आगे चलते हैं आसे रास्ते में बहुत सारे द्रस से आपको देखने को मिलेंगे हर हर महादेव कैसा लग रहा आप लोगों दर्शन करके आ रहे हैं आप लोग कहां से हैं विजनोर से हैं कितना समय लगा आप लोगों को यहां तक पहुंचने में चार गंटे उतरने में चार बजे चले चार बजे चले थे बहुत टाइम लग गया और चड़ाई चड़ने में कितना समय लगा ता अच्छे गाड़ी से गया थे चलो हर मादेव कैसा अच्छ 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 दोस्तों यह जो वीडियो आप से भी देख रहे हैं यह 9 अगस्त के है और 9 अगस्त के समय जो सावन के आखरी दिन चल रहे थे तो उस समय जो स्रिधालू की संख्या थी वो थोड़ी कम नजर आ रही थी लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग अभी भी इस उदास्ते में थे जो ब जैसे कि आम तोर पर बैसनो देबी जैसे रास्ते नहीं है कि रोड अच्छी हो प्लेन हो यहां पर कई जगे रोड बहुत ज़्यादा खराब है तो आप रास्ते को सही से देख ले और वीडियो को लास्त तक जरूर देखे ताकि आपको रास्ते के बारे में फूरी जानका जानकी थी और आप यह रास्ता देख सकते हैं चलते हैं आगे दोस्तों लगबग 1200 मीटर के आसपास हम लोग आये होंगे और अभी से हालत खराब हो चुकी है और लगबग 10 से 11 किलोमेटर और चलना है अभी दोस्तों मोनी बाबा का जो आस्रम है वो अब आच चुका है और यहां से आपको दाइने मुड़ना होगा हार हुआ है हो वहां हम दो स्दुले है अभा मँल है यूरत मांबड आ बुम रूले अभा मोरे आर आ अ इस अ आट आ को जह बोले की यांद झानिय याे उन्वले किंझे है कि सामने बाबा मौनी बाबा का अस्रम है और यहां से आपको राइट हैंड मुलना होगा यह रास्ता जो है यह मंदिर तक गया है हुआ है हम अर्शा अर्स प्रिफ आभा इन अर फिर अग है अराम से एके डूस्तों इस यात्रह पद आप कि चलने में बैष्णो देवी मंदिर की याद आ रही है और उससे भी थोड़ी मुझ के लिए यात्रा लग रही है क्योंकि इसमें खड़ी चड़ाई ज्यादा है कि दिदी हर हर महादेव हर हर मादेव कैसा लग रहा है आप लोग उको यात्रा करके अभी तो बहुत सबर बाव की है और चलेंगी और कहां से आयाँ आप लोग बुलंट्स है तो दोस्तों ऐसे ही राष्टे भर आप को से धालू मिलते रहेंगे तो उनसे बाते करते हुए अगर आप यात्रा करेंग तो थोड़ा असान हो जाएगा और या तो जैकारे लगाते रहें या तो बाते करते रहें तो दोस्तों यहां से आप रिसी केस का भीउ देख सकते हैं और लगबग अभी दो किलो मेटर के आसपास ही हमने यात्रा पूरी की है हरार मादयो जैश्री महाकाल कहां से आए आप लोग साज अहां पूर से थोड़ी देर रेस्ट ले सकते हो ओ भाई धूब भी निकल आई हर हर महादयो दोस्तों रास्ते को आप अच्छे से देख लें ताकि जब भी सफर करें इसके अनुसारी आप प्लान करें अगर छोटे बच्चे हैं भुजुर्ग महिलाएं हैं तो यात्रा पैदल ना करें आप दोस्ते अरे को जा मैंतोर दोस्तों अधिर्टा लेकश्चा हैं इससे के अ कि कि चौकष्छ देट सबस्तों कि में हो का जए लिए का शावाल अबोब हुआ हुआ हें हुआ हुआ कि घप खा松 पर हुआgle सुर्चा जए सनवार दोस्तों लगबख तीन किलोमीटर चलने के बाद पहला इस टॉपेज यहां पर हम थोड़ी दिर रेस्ट करेंगे और उसके बाद यात्रा को कंटिनु करेंगे और अभी एक भाई साब मिले थे जिन्नों ने और हिम्मत हमें दी है कि यहां से मात्र 6 किलोमीटर के आसपास यात्रा भी बची है तो देखते हैं लगबख एक से डेड़ घंटा और लगेगा और उसके बाद आप सभी को भगवान बोले नाथ के दर्सन कराएंगे और रास्ते से जुड़ी हुई सभी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलेगी और अभी तक जितना भी रास्ता आपने देखा है कुछ इस्तान पर तो ज़्यादा खराब है और बाकी ठीट ठाक है लेकिन जल्दवाजी करने की बिल्कुल भी जरुवत नहीं है आप आराम से यात्रा करें और रुक रुक के यात्रा करेंगे तो ही बेतर है सांस फूलने लगे तो रुकना तो बनता ही है तो आईए चलते हैं आगे की जो यात्रा है उसको कांटिन्यू करते हैं झाल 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 सकते हैं खिल्दीन के कि पाल कोुछ थे जाया सकते हैं कि आप लोग आये हुए हम सारणपूर से चार लोग हैं कि सारे लोग हैं आप कहा हैं मैं हरीद्वार से ही रुकन हैं आप लोग कहां से हैं पाणी पत से हैं तो दोस्तों लगबख 60 पर्शन का जो सफर है वह हमारा पूरा हो चुका है 40 पर्शन अभी हमें और चलना है तीन से चार किलोमीटर की जो यात्रा है अभी और बची हुई है तो लगबख 45 मिनट के आसपास और लगेगा और ठकावट तो बहुत ज़्यादा होने लगी है दोस्तों इस रास्ते में चड़ाई कई जगे पर बहुत ज़्यादा है तो वही मैं करना चाहूंगा कि आराम से चले जैसे आप लोग बैसरोदेवी कियात्रा करते हैं उसमें तो फिर भी आपको रोड अच्छा मिलता है लेकिन इसमें कई जगे पर रोड कुछ ज़्याद का रास्ता करें या इस तरह की रास्ता करें तो आप ज्यादा आगे देखने की कोशिश ना करें अपने से 10 फिट तक ही आप देखें और नीचे जुक कर यात्रा करेंगे तो आप आसानी से यात्रा कर पाएंगे कैसे हैं आप सभी लोग निलकंड मंदिर की आत्रा आप लोग कर रहे हैं कहां से आए हम लोग हर्यान से आएं बेटा कैसा लग रहा है ठकावट तो नहीं हो रही है क्यों अच्छी बात है दर्शन करके अगर लेट हो जा तो महीं रुख जाना जैकारा लगा दो आप लोग दोस्तों रास्ते को आप सभी देख सकते हैं रास्ते की चोड़ाई ज्यादा नहीं है तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि खाई की तरफ नहीं चलना है आपको दूसरी ओर किनारे चलना है और क्योंकि जब आप ठक जाते हैं तो आपकी पैर भी लड़कराने लगते ह तो इसका विसेज ध्यान रखने खाई के ओर बिल्कुल भी नहीं चलना है और ये टावर हमें दिखने लगा है जो इंडिकेट कर रहा है कि लबग धाई किलोमेटर का हमारा सफर और रह गया है अभी हमें यहां से इस पहाड से नीचे उतरना होगा फिर दूसरे टावर वाले पहाड में हमें चड़ना होगा तो अभी देख सकते हैं कुछ देर हमें नीचे के ओर जाना होगा एक तरह से कह सकते हैं कि पहाडों के तलहटी में थोड़ा सा हम जाएंगे और उसके बाद हमारा जो पहाड है वो चेंज हो जाएगा दूसरे वाले पहाड में चड़ेंगे तो आगे का रास्ता आप ध्यान से देख ले और ये जब टावर आपको आजाएगा तो आपको एक खुशी भी होगी कि मंजिल करीब है बाबा का मंदिर भी करीब है तो आईए आगे की आत्रा करते हैं दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करने के साथ सेयर जरूर करें मैं चाहता हूँ कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और उनको इस रास्ते के बारे में पूरी जानकारी हो कि रास्ता कैसा है और अब हम इस पहाड के नीचे तक लगबक आ चुके हैं यहां से अब हमें दूसरे पहाड में चढ़ाई करनी होगी और ये वाली जो चढ़ाई है ये काफी जादा खड़ी चढ़ाई है एकदम से उची चढ़ाई आएगी तो ये थोड़ी सी चढ़ाई जो है थोड़ी दोस्तों जहां पर पैदल चल पाना इतना मुश्किल है वहां आप देख सकते हैं लबग 30 किलो के आसपास ही तखत होगा 30-40 भी हो सकता है अच्छा 50 से नीचे नहीं है तो कहां तक ले जाएंगे मंदिर तक गाउं तक कौन सा गाउं है अच्छा दोस्तों रास्ता देख सकते हैं और अब इतना ज्यादा थक गया हों कि जुबान भी लड़कराने लगी है और यहां पर एकदम से खड़ी चड़ाई पड़ेगी और जब खड़ी चड़ाई लास्ट में आएगी तो समझ लेना कि अब मंदिर के करीब पहुंच चुके हैं हैं अब नाइट किलो मीटर है ओ भाई अब अगराने रहे जब आएट कि नहीं ऑट्रव पर गाई वह में नीदो करते तो ज़िए पदा है? वहागा यहाई हो ओगाई हो फिर शुक्णल भी शुबान भी जागा तो जागा तो बाल आजी हो दोस्तों यहां से आप सभी देख सकते हैं हरिद्वार रिषी के इसका विव यहां से नजर आ रहा है नमई शिवा जिंगा रराय शिंगा रराय शिभि गंगा रराय हर थीद हर गोले नमई शिवाए treaty西वयो नमई शिवाए दोस्तो जब आप टावन वाले पहाड में चड़ जाएंगे उसके बाद आपको मार्केट दिखनी सुरू हो जाती है और ये जो मार्केट है ये ज़्यादतर सावन के महीने में ही लगती है और बाकी समय में ये मार्केट खाली रहती है और तो जैसे ही आप आपको ये मार्के नीचे उतरना होगा और वो जो नीचे उतरने वाला रास्ता है एकदम से नीचे उतरने का है और उसके साथ साथ लगबक देड़ दो किलोमेटर और नीचे चलना होगा तब जाकर आप मंदिर में पहुंचेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ दुकाने आपको दिख रह रहती हैं और बाकी समय पर यह एक दो दुकाने यहाँ पर खुली हुई आपको दिखेंगी और यह बराबर का एरिया है यहाँ पर ना ही चड़ाई है ना ही आपको उतरना है थोड़ा सा प्लेन में चलना होता है हलका पुलका हो सकता है कहीं चड़ाई है लेकिन यह देख स कितनी भीड मंदिर में हैं भाक्षा कुच्छ कि दयर लाइन महरा गया था कि जारही है टरक में जो भी यहां का समान है उसको यहां पर लाद़ कर तो नीचे का उतरने का नाम पर लोग कहते हैं कि आसान है लेकिन बहुत मुश्किल होता है नीचे उतरना, एकदम से नीचे उतरना होता है तो उतर पाना थोड़ा मुश्किल होता है और पैरों में दर्द उतरने की वज़े से होता है नाकी चर्णने की वज़े से से बंदारा चल रहा है यह लास्ट काहँ होगा सी लास्ट होगा अच्छे अ है लौट के लोट के लोट बत्त今 एंगा अ झाल है मैं पिं गory कि स organize दोस्तों लगबग आठ से दस किलोमेटर की जो हमारी यात्रा है वो कम्प्लीट हो चुकी है यहां से अब हमें लगबग एक किलोमेटर नीचे उतरना होगा और उसके बाद आप मंदिर तक पहुंचेंगे इस रास्ते में आपने देखा कि कई जगे पर तो बहुत ज़्यादा चड़ाई थी और बाकी जगे पर थोड़ा सा कम थी जब रामजूला से स्वर्गास्रम से आप चलेंगे तो लगबग दो किलोमेटर तो आप नॉर्मन रोड के रास्ते से आएंगे उसके बाद चड़ाई शुरू होगी और लगबग चड़ाई यहां से खतम हो जाती है अब हमें सीड़ी के रास्ते से नीचे चलना है तो चलते हैं आगे की जो यात्रा है उसको कांटिनू करते हैं और भगवान भोले नात के आप सभी को दरसन कराते हैं दोस्तों अब हमारा नीचे उतरने का जो सफर है वो शुरू हो चुका है और एक बात का हमेशा ध्यान रखना जब आप चड़ाई करते हैं और उसके बाद जब रेस्ट कर लेते हैं तो आपकी सारी थकान भी दूर हो जाती है और सब कुछ नॉर्मल रहता है लेकिन जब आ उसका जो दर्द है वो ज्यादा दिन तक भी रह सकता है और आप देख सकते हैं जब मैं थोड़ा नीचे उतरा हूँ तो यहाँ पर एक और बड़ा सा आपको गेट दिखेगा और यहाँ पर लिखा है स्री निल कंठ मंदिर तो यहाँ से आपको दाहिने और मुर्णा है यह देख सकते हैं आप यहाँ से सीधे नहीं जाना है आपको एक बड़ा सा गेट दिखेगा मैं आपको गेट दिखाता हूँ यह गेट है तो यहाँ से एकदम से नीचे की तरब उतरने का रास्ता है मलब बहुत ज़्यादा ढाल है तो उसमें आप आराम से हर एक कदम को आराम रहता है तो आईए अब कुछी देर में हम मंदिर में पहुंच जाएंगे आप सभी को भगवान भोलिनात की दर्सन कराएंगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ आगे सेर जरूर करें और लगातार ऐसे ही हरिद्वार रिशी के इस चारधाम यात्रा से सम्मंदित जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें तो आईए हर-हर महादेव यात्रा को आगे बढ़ाते हैं तो बेटा कहां से आजा आप लोग सारे लोग ख़ड़े हो जाएदा इधर को मूह करके खड़े हो जाएगे कहां से आएंप लोग बेटा उत्तरफदेश में कहां से अम्रोह जिला से के सारे बच्छे चड़ाई करके आयां नीचे से वा इदल क्यानां में आपका इमाहि 2 आपका के नम है किटने साल के ओ आप नौ येर के ओ आप कितने साल के ओ, आठ साल के जब आप चड़ाई चरड रहते उपर ठकान उए थी नहीं हुई ठके थे, यह आराम से आगे थे, खिलते खिलते आगे, तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं, छोटे छोटे बच्चे, पै अब हमारा जो शपर है वो मात्र एक किलो मेटर का बचा हुआ है तो थोड़ा सा इंतजार करें आपने इतनी बड़ी वीडियो देखी है तो थोड़ा सा और देखें रास्ते की पूरी जानकारी तो मिलेगी ही उसके साथ भगवान भोलेनात के दर्सन करेंगे और मंदिर के आसपास का जो ताजा द्रस हैं कितने भीड हो रह हैं सब को देखने को मिलेगा और यहां से हनमान जी का मंदिर आपको नजर आने लगेगा जो की दूसरे पहाड में एक उचाई पर है और जो निलकंड मंदिर है वो थोड़ा नीचे की तरफ है तो यह मार्केट के दिरस से देख सकते हैं और मार्केट काफी बड़ी है मैं मंदिर के बिलकुल पास महच चुका हूँ तो चलते हैं दर्सन करते हैं दोस्तो अब मैं लाइन में लग चुका हूँ आप सभी तयार हो जाएं भगवान भोलेनात के दर्सन करने के लिए और सबसे महतुपूर जानकारी यह है अगर आप निलकंड महादेव मंदिर जा जाएं तो आपको भील्ड ज्यादा नहीं मिलेगी और 10.30 बजे के बाद यहां पर काफी ज्यादा भील्ड लग जाती है और 10.30 बजे भोग भी लगता है सफाई भी होती है तो उस समय लाइन भी रुख जाती है तो आप 9.30 बजे तक पहुँच जाएं तो आराम से दर्सन कर सकते हैं और अब आप सभी भगवान भोले नात के दर्सन करें निलकंट महादेव के दर्सन करें और कमेंट में हर हर महादेव ज़रूर लिखें और वीडियो को जल्देल्दे आगे सेर करते जाएं दोस्तों दर्सन करने के बाद अब हम बाहर निकल चुके हैं और अब मैं आपको यहाँ पर जो अखंड धुना है उसके दर्सन कराता हूँ आप यहाँ पर देख सकते हैं यह अखंड धुना है बहुते मुख इस्तान है कहते हैं यहाँ की जो धुना की भस्म हुआ करते थी वो भगवान भोलेनात अपने पूरे सरीड में लगाया करते थे तो यहाँ भी दर्सन आप कर सकते हैं और आप चलते हैं मंदिर परसर में और यहाँ देख सकते हैं काफी ज़्यादा से ध्धानू की भीड है और जो काम पहले मंदिर के अंदर हुआ करता था गर्ब ग्रह में सावन के महिने में उसको बाहर कर दिया जाता है क्योंकि नीलकंड महादेव मंदिर में बहुत ज़्यादा भीड होती है इस वज़े से जल्देदी लोगों को दर्शन करके बाहर भेजा जाता है और बाकी जो प्रसाद है लोग यहाँ पर चड़ाते हैं और जो कलावा होता है और उसके साथ साथ और भी जो प्रसाद में जैसे कि धूब बत्ती होती है लोग यहाँ पर चड़ाते हैं आप देख सकते हैं यह मं निलकंट महादेव मंदिर में कई बार जब जादा भीड होती तो तीन ती चार-चार भंटे लग जाते हैं लोगों को लाइन में लगे हुए और मुख्य मंदिर है ये भारत का तो इस वज़े से यहाँ पर सबसे ज़्यादा से दालू आना भी पसंद करते हैं दोस्तों अब मैं आपको राम जूला से निलकंट मंदिर पैदल मार्क जहां से शुरू होता है उसका बीच का जो सफर है वो दिखाऊंगा तो अभी देख सकते हैं मैं राम जूला के बिलकुल पास में इस समय खड़ा हूँ ये जगे जो है ये स्वर्ग आसरम है और ज्यादा तर लोग राम जूला के पास ही आते हैं क्योंकि जो आटो की पार्किंग है जो विक्रम की पार्किंग है वो राम जूला के पास है तो यहां तक तो लोग आसानी से आ जाते हैं और इसके बाद का जो सफर है वो मैं आपको आगे की जानकारी दूँगा कि यहां से निलकंट मंदिर त है वहां तक कैसे पहुंचा जाए तो स्वर्ग आस्रम से हम चलते हैं सीधे यहां से अगर राइट आप मुड़ते हैं तो गीता भवन परमार्त निकेतन की ओर चले जाएंगे राइट मुड़कर भी आप निलकंठ मंदिर मार्ग तक पहुंच सकते हैं और अगर आप सीधे ज देख ले यह रास्ता काफी वैसा है इसमें बहुत सारे लोग भटक जाते हैं और जानकारी नहीं हो पाती है तो इस रास्ते को तो आप बिलकुल ध्यान से देखें राम जुला से बिलकुल सीधे चोटी वाला रेस्टुरेंट होते हुए मैं इधर आ रहा हूँ यहां पर देखेंगे, आपको थोड़ी सी चड़ाई चड़नी होगी और उसके बाद यहां पर स्वरग आस्रम ट्रेस्ट का जो मेन आओफिस है वो आजाएगा आप यहां पर देख वाला प्र देख सकते हैं। तो आपको यहां से आगे और चलना है और थोड़ा सा आगे चलने के बाद आपको राइट हैंड मुड़ जाना है यह रास्ता जो है मुड़ने के बाद आप सीधे यही रास्ता जो है निलकंट मंदिर पैदल मार के लिए जाता है दोस्तो इस रास्ते में अब आपको सीधे लगबग 2 km की यात्रा करनी होगी तो सीधे आप जाएंगे तो इसमें एक जगे जीप स्टेंड मिलेगा फिर थोड़ा सा आगे चलेंगे तो वहाँ भी एक जीप स्टेंड मिलेगा और वो जो जीप है वो निलकंट मंदिर आपको ले जाएंगी अगर आप जीप से जाना चाहते हैं तो 200 रुपए पर परसन आना और जाना सामिल होता है तो आईए आगे चलते हैं और इसी रास्ते में आपको भूतनात मंदिर का एक रास्ता मिलेगा लेप्ट मूर्णा होगा और अगर आप भूतनात मंदिर के बारे में जानना चाहते हैं वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के खतम होते ही वो वीडियो स्क्रीन में आ जाएगी आप वहाँ से क्लिक करके देख सकते हैं ये लेप्ट में देख सकते हैं ये है भूतनात मंदिर का रास्ता और भूतनात मंदिर जो है बहुत ही प्रसिद मंदिर है कहते हैं कि जब भगवान भोलेनात की बरात खारिद्वार कंखल के रिया आ रही थी तो एक रात्रिका विश्राम भूतनात मंदिर परसर में हुआ था तो आप वहां की वीडियो जरूर देखें आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और अब हम सीधे जा रहे हैं और यहां पर एक और आपको जीप स्टेंड मिलेगा और यहां से भी एक रास्ता सीधे जानकी सेत के ले जाता है अगर आप जानकी सेत पार करके इस तरफ आना चाहते हैं या निलकंड मंदिर तक पैदल मार्क तक पहुँचना चाहते हैं तो यहां पर एक राइट हैंड को एक रास्ता है अभी कुछ देर में आ जाएगा यह रास्ता है तो आप सीधे यहां से होते हुए भी निलकंड मंदिर पैदल मार्क तक पहुंच सकते हैं तो अब हमें थोड़ा सा और आगे चलना होगा और यह जो रास्ता है यहां तक तो ठीक रहता है काफी कुछ भीरड रहती है आगे आपको जादतर पैदल यात्री ही दिखेंगे क्योंकि ये जंगल का रास्ता है और जो लोग पैदल यात्रा पर जाना चाहते हैं वो इसी रास्ते से होकर उस इस्तान पर पहुंचते हैं जहां से हमने वीडियो की शुरुवात की थी यहां पर 84 कुटिया है एक बहुत ही फेमस जगह है रिसी केस का जिसे बीटल आस्रम भी बोलते हैं तो आईए चलते हैं थोड़ा सा और आगे उस इस्तान पर जहां से हमने वीडियो की शुरुवात की थी तो ये रास्ता आपके लिए जानना बहुत जरूरी था और इसी वज पैदल यात्री ही आपको दिखेंगे स्वर्ग आस्रम से यहां तक का जो सफर है वो धाई किलोमेटर के आसपास है और जो लोग स्वर्ग आस्रम से पूरी पैदल यात्रा वहां तक करते हैं तो उनके लिए सफर जो है 13-14 किलोमेटर के आसपास हो जाता है और हमने यहां त तक का जो रास्ता है वो बाइक से तैकिया था हम बाइक से उस इस्तान तक पहुंचे थे जहां से पैदल यात्रा शुरू होती है दोस्तो कुछ लोगों के मन में ये सवाल भी होगा क्या राम जूला से या स्वर्ग आस्रम से निलकंट मंदिर पैदल मार्क तक हम किसी साधन से या किसी गाड़ी से पहुंच सकते हैं तो आप परसनल गाड़ी से आ सकते हैं लेकिन वहाँ पर पार्किंग का इशू आएगा वहाँ पार्किंग की कोई जगे नहीं है अगर आप यहाँ पर चाहते हैं कि कोई टैक्सी हायर करके तो टैक्सी करके आप यहाँ तक आ सकते हैं और टैक्सी आपको यहाँ पर ड्रॉ आने वाला है जहां से निलकंट मंदिर पैदल यात्रा शुरू होती है